मुलाना आजाद नेशनल उर्दु इन्वस्टी के तालिमी प्रवड़ाई नेशनल उर्दु इन्वस्टी के तालिमी प्रवड़ाई नेशनल उर्दु इन्वस्टी के तालिमी प्रवड़ाई तालिम पर निसाबसादी का क्या आसर होता है और निसाब है क्या। असलन निसाब साधी के बुनियादी अनासिर और उसकी जरूरत से पहले ये बहुत जरूरी है कि हमें बजाते खुद ये जान लें कि निसाब है क्या निसाब एक ऐसा लवज है जिसके सिलसले में न सिर्फ ये के आम लोगों या तालीम के तलबा के दरमयान अखिलाफ राय रही है बलके खुद माहरीन के दरमयान भी अखिलाफात हैं और निसाब के मुखतलिफ तारीफ मुखतलिफ माहरीन ने दी हैं लेकिन अमलन निसाब की एक तारीफ जिसे हम अपरेशनल डिफनेशन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं वो कुछ इस तरह है कि वो सारे तजरुबात जो एक मदरिसा या स्कूल की निगरानी में एक तालिब इल्म हासिल करता है खाह वो दर्जा के अंदर हो या दर्जा के बाहर हो अगर वो स्कूल की निगरानी या मदरिसा की निगरानी उसमें शामिल है तो ये सारे तजरुबार जो एक तालिब इल्म को हासिल होती है ये निसाब कहलाता है निसाब साजी की अहमियत से इंकार इसलिए नहीं किया जा सकता कि असलन रस्मी तालीम की अब्तिदा और इंते खात्मा दोनों ही निसाब पर मुनहसर करता है अगर निसाबसाजी बजाते खुद सही अंदाज से नहीं हो पाई तो बाकी सारा काम अपने आप गलत हो जाता है मुराद यह है कि किसी भी तालीमी सिलसला को शुरू करने के लिए और उसको हत्मी शकल देने के लिए निसाबसाजी की जरूरत दरपेश होती जब भी किसी चीज़ को समझने में काफी मुश्किल होती है तो अमूमन हम अनलिटिकल अपरोच या तजजियाती अपरोच इस्तेमाल करते हैं बिल्कुल यही बास सादिक आती है निसाब के समझने के सिलसले भी निसाब को एक मशहूर निसाब के माहिर ने जिनका नाम टाइलर था उन्होंने एक टेट्राहिडरल सॉलिट फीगर से दिखाया है और इस चौकोर शकल के चार जो किनारे हैं सिरे हैं उस सिरे पे चार चीज़ें उन्होंने लिखी हैं पहली चीज़ है अबजेक्टिव या मकासित दूसरी चीज़ है मवाद मजमून या कंटेंट और तीसरी चीज़ है टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस या आमोजिशी और तदरीसी तजरुबात और चौती चीज़ है इवैलूएशन और इादा असलन निसाब इन चारो चीज़ों की पर ध्यान देना और उसकी सही निशान देही करना एक सही निसाब तैयार करने के लिए लाजमी चीज़ है या यह बनियादी अनासिर है निसाबसाजी की तर्बियत पाने वालों के लिए या या तर्बियत जो असाज़ा की तर्बियत दी जाती है उनके लिए या फिर टीचर ट्रेनर जो होते हैं टीचर एडूकेटर कर लाते हैं उनके लिए नहीं सब के लिए यही बात साधिक आती है बिल्कुल आपने बजा फर्माए बजाते खुद नसाब के ये बुनियादी अज़जा हैं किसी भी लेवल का अगर हम नसाब तैयार कर रहे हैं तो इन चार चीजों से राह फरार नहीं है इन चार चीजों की शमूलियत के बाद ही वो नसाब नसाब की शकले अख्तियार कर सकता है मतलब कहने का मेरे ये है कि जब तक हम ये तईयुन न कर लें किस मकस्द के लिए या किन मकास्द के लिए नसाब हम तैयार कर रहे हैं नसाब का तसवर नहीं किया जा सकता इन मकास्द को हासिल करने का जरिया कार बजाते खुद मवादे मदमून या कंटेंट है और फिर इन कंटिंट को अमली शक्ल देने के लिए हम मदर्सा के अदर दर्स तद्रीस के तजरोबात शामिल करते हैं जिसमें मदर्स दर्स देता है और दर्स आप जैसा के नाजरीन भी वाकिफ होंगे खास के जो बीएट के तालबा तालबात हैं वो इससे पूरी तरह वाकि होंगे के दर्स महद इंस्ट्रक्शन का या हिदायत का नाम नहीं है बलकि इन में बहुत सारे तजरोबात शामिल हैं और इसी तरह आमोजिश या एक्तिसाब भी महद एक अमल का नाम नहीं है बलकि बहुत से मराहिल इसमें शामिल हैं इन तमाम किसम के तजरोबात की प्रो एवैलुएशन सिस्टम या सिस्टम जो इयादा का हमारे हम वजूद है किसी भी निसाब के सिलसले में उसका भी एवैलुएशन या इयादा करना ये सब मिलकर निसाब कहलाता है। कि एक आप समझते हैं कि उसको कैसे तर бывает दी जाय के वो इपतिदाए दरजात के स्कूलों के लिए निसाब Woah और और सानवी इन तीनों सीजे में क्या कोई आप फ़र्गर समझते जरूरी है फरक करना लेकिन हमारे सिस्टम की एक बदकिस्मती भी है बदकिस्मती ये है कि हमारे असातजा का रोल नसाबसाजी में आज की तारीख तक बहुत कम है जब तक असातजा उसके इंटेग्रल पार्ट न बने तब तक एक बहतर नसाबसाजी मुम्किन शायद नहीं ह इसलिए निसाब साजी के लिए जरूरी है कि उनकी राए और खुद चुंके निसाब के साजी के लिए बुनियादी तीन जराए हैं सोर्सिज हैं जिसकी बुनियाद पर निसाब बनता है सबसे पहला सोर्स तो है फलसफा यानि वो फलसफा जो किसी भी निसाब के लिए आप जिस फलसफा पर चल कर और ये फलसफा फलसफा काइनात भी और फलसफा हयात भी इन दोनों से हम एकस्ट्रैक्ट करके जो फलसफा तालीम के लिए तैयार कर रहे हैं पहला सोर्स तो यह है जिस पर निसाब मुनातर करेगा दूसरा सोर्स यह है कि वो समाज जिसके लिए आप निसाब तयार कर रहे हैं जिसके लिए निसाब पढ़कर एक तालिब इल्म उस समाज में जाएगा उसके जरूरियात का ख्याल रखना दूसरी जरूरी चीज है जिसे ध्यान में रखना और तीसरी जो सबसे बड़ी चीज है जरूरी वो बजाते खुद वो तालिब इलम है वो बच्चा है या बड़ा है या बुड़ा है जिसके लिए भी आप जिस लेविल का निसाब कर तैयार कर रहे हैं उसकी जहनी बालीड़गी उसका इंट्रेस्क उसका रुज़ान उसकी आदतें उसकी खसलतें उसकी छुदूत इनकी जानकारी ज़रूरी है अब जब आप प्राइमरी लیविल और सेकन्डरी लیविल और टेश्यारी लیविल या हायर लेविल की बात करेंगे तो चुँकि इन चीजों में इन बच्चों या इन तलबा की जहनियत हर लिहास से इन तमाम चीजों में फर्क होगी इसलिए निसाब अपने आप फर्क करना पड़ेगा हमें निसाब बनाने में प्रोफिय साभ मैं आप से जानना चाहूंगा कि कई llegóल जाते हैं कि निसञब साजी में उनी लोगों को शामिल किया जाता है ऐसी जगे पे एयर कंडिशन अचिंशन कमरों में बैठ जो झाल निसाब करते हैं उन लोगों को शामिलνε किया जाता है जो फिल्ड में हैं, यानि वो असाथजा, जो वाकई नबुर्द आजमा हैं, वो जहल रहे हैं उन निसाबात के खुबी या खराबी को, मैं समझता हूँ कि क्या आपके ख्याल में ये दुरूस्त है कि उनको भी जो फिल्ड में हैं और उससे तजर्बात हासिल कर रहे हैं, उ जिने निसाब को नाफिस करना है, और मैं तो उससे एक कदम और आगे बढ़के कहूंगा कि जिन लोगों के लिए निसाब बनना है, उनकी शुमूलियत भी एक लेवल पर निसाब बनाने के लिए जरूरी है, यानि तालबा, उतालबात, और जो बुनियादी बात है समझने की वो ये है कि ये शुमूलियत का मतलब अलग अलग तरीके से समझा जा सकता है, शुमूलियत ये भी है कि उनकी जरूरती क्या है, ये पहले पता की किया जाए, बहुत मशूर निसाब की एक एकसपर्ट रही है, मुतरमा हिल्दा ताबा, उन्होंने एक मॉडल निसाब लेवल पर एकसपीरियंस कट्था करना चाहिए, और निसाब साजी का अमल एक गुरूप का अमल नहीं है, महस्त तालीम या एक मदमून का माहिर निसाब अच्छा निसाब नहीं बना सकता, बलकि वहाँ हमें सैकलोजी के एकसपर्ट की बी जरूरत है, सोशियलोजी के एकस उन बच्चों को ज्यादा करीब से जानते हैं और जो निसाब को असलन उसका निफास करते हैं और बरते हैं उसे उन्हें पढ़ाना रहता है, इसलिए उनकी जरूरत है, अब मैं एक बात जो कहना चाहूंगा कि असलन निसाब साजी के कुछ स्टिप्स हैं, कुछ मराहिल है जिससे गुजर कर ही निसाब साजी मुमकिन है। आप बहतर समझते हैं एक माहरें तालिम होने के नाते के निसाब यानि करिकूलम और फिर सलेबिस में जो दो टर्म हैं अंग्रेजी के तो इन दोनों में क्या कोई फर्क है या दोनों के आहाते अलग अलग हैं या एक दूसरे में समोया हुआ है। को कंटेंट या मवादे मजमून अब ये मवादे मजमून भी बहुत चोटी चीज़ नहीं है। मवादे मजमून की वो मुखतसर तफसील के किसी भी कोर्स में दोरान सेशन कितना मवादे मजमून किसी लेवल पे पढ़ाया जाएगा। इसकी मुखतसर तरीन तफसील का नामसलन सिलिबस है। जबके उसकी अगर तफसीली जाइजा की बात करें तो वो दर्सी कुतुब देती है। इसका मतलब है कि सिर्फ कॉंटिंट की बात अगर करें मवादे मजमून तो मवादे मजमून का भी एक छोटा हिस्ता महद सिलिबस है। क्योंकि उसकी मधीद तफसील दर्सी कुतुब देती है। और तफसील की बात आप करें तो बहुत सी इमदादी कुतुब दे सकती है। और तफसील की बात करें तो बहुत सी वो किताबें दे सकती हैं जो हवाल जाती किताबें। तो ये सारी चीज़े करिकुलम में शामिल होंगी। लेकिन सिलेबस महद वो मुखतसर तफसील है कि दोराने कोर्स किस हद तक मजमून के डिफरेंट टॉपिक्स या मवाद शामिल किये गए हैं उस सेशन में आपकी मुराद ये है कि करिकुलर एक्टिविटीज को करिकुलर एक्टिविटीज और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज इन सब एक्टिविटीज को और मवाद मजमीन को सब को जब एकठा करते हैं तो करिकुलम बनता है जी बिल्कुल सही है आपने कहा कि मैंने कहा कि सिर्फ महाद चीजों के एक अठा करने से काम नहीं चल रहा है बलके उसके बरतने की बात भी है किस मकसद के लिए किया गया वो बात भी है और फिर उसे कैसे उसको इवैलूएट या उसका इयादा करें ये भी शामिल है करीकुल हम अपने आप में बहुत ही वसी मैं समझता हूँ कि इस पर गुफ्तगू तलबा और नाजरीन को बहतर आ रहा होगा उनकी समझ में इस बात आ रहे हैं लेकिन मैं जाना चाहूँगा कि इसके बुनियादी जो अनासिर हैं ये आप जरा सा अलग अलग करके हमारे तलबा के लि किस तरह तफरीक कर देखिए तफसील में जाने का मौका चूंके फिलहाल नहीं है लेकिन मैं बस इशारे में बातिं करूँगा सबसे पहली बार जैसे अगर पहला जुद आपने मकासित का मकासित मैं तर्जुमा कर रहूं हो अबजेक्टिफ के लिए इससे पहले सबसे पह कर सकते हैं या आप कर सकते हैं कि अंदर जो भी उटेंशिल किसी तालीब इल्म के अंदर है वो बाहर आ जाए यह मक है जाये और यह इस का ममबह जो topping है वो फिलस्सफवा है आप इनसान के बारे में क्या फिलस्फवा ह產 रखती है और काइनात के बारे में अब्हूद आपक मताइन करते हैं फिर उस हरे एक हदफ से किसी कोर्स का अबजेक्टिव मताइन होता है यानि जैसे माले आप बीएट की मिसाल लें तो बीएट पढ़ाने का क्या मख़स का क्या मकसद है मकसद यह है कि एक बेहतर उस्ताद तैयार करना क्योंकि हम समझते हैं कि उस्ताद बनना एक टीचिंग बजाते खुद एक प्रॉफेशन है इसलिए प्रॉफेशनल इन्पुट उन्हें इस हद तक मिल जाए कि वो जब मैदाने जार में जाएं तो उन्हें उसे सही तरीके से इत्मिनान से और इत्माद से करने का मुपन आप यानि खुद वो अपने तल्बा के सामने जब जाएं और मेरा खहले एक मैं तल्बा के लिए वज़ात करूं कि आप बनियादी अनासिर में उन चीज़ों को भी शामिल करना चाहते हैं जो तल्बा के अंदर मखवी सलाहियते हैं वो उभर कर सामने आएं मैं अब जरा सा एक बात आप से अगर कह दूँ कि चुँके करिकुलम बनाने का या निसाब साजी के मुक्तलिफ मराहिल हैं जैसे सबसे पहले मराहिल तो यही है कि मकासित का तैयून किस मकसद के जैसे मैं यही तकी तरफ इशारा किया कि असलान मकसद क्या है अब फिर उस म मादे मदमून का इंतिखाब चुँके मुक्तलिफ मादमीन जो हैं अलग-अलग डिसिप्लीन्स में होते हैं तो अब कितनी डिसिप्लिनरी नौलेज की जरूरत है कितनी इंटर डिसिप्लिनरी नौलेज की जरूरत है इसका इंतिखाब करना पहला मरहला दूसरा मरहला है अ है कि मजामेन की तन्जीम कैसे करें आम तोर पे ये समझा जाता है कि अगर हमने भ्रहएमून का तैयून का लिया मवाद मजमून का तैयून का लिया तो बात बहुत असान है लेकिन मुखिभ रिशेच ऐaran Review क까요 to करती है कि एक बहुत अच्छा मवाद मजमून का सिलेक्शन अगर गलत तरीके से उसकी तन्जीम हो गई तो बहुत बोंडे अंदाज में चीजें हो जाती हैं और वो मकसद हासिल नहीं हो सकता है इसलिए बहुत छोटी छोटे कुछ असूल हैं जिसे जहन में रखना जरूरी ह जैसे मतलन पहली बात जो यह है कि किस ग्रूप के लिए किन तलबा के लिए वो निसाब बना जाता है उनकी सलाहियतें क्या है उनकी इंट्रिस्ट क्या है उनके रुच्छानात क्या है उनकी जबान क्या है उनका कल्चर और बैक्गरॉंड क्या है वो सारी चीज़े जानना बहुत जरूरी है मुक्तलिफ लिसाने कुछ सोशियलोजिस्ट ने इस पर अच्छा खासा काम भी किया है कि उन्होंने देखा कि चूंके मदरिसा के खास किसम की लिंगिस्टिक कोड्स है इसलिए वो कामयाब नहीं हो पा रहे हैं तो ये सारी और दूसरी चीज़ जैसे बहु मकاصد में ये लगतार होने चाहिए मैं अभी सिर्फ मापस में मदमून के जैसे फस्ट चैप्टर फस्ट टॉपिक जो आपने दिया दूसरी टॉपिक और पहले टॉपिक के दरमियान एक रफ्ट होना चाहिए और उससे पहले जो बच्चे के मालूमाद या तालिबिन के माल माहरین कहते हैं कि जो करिकुलम बनाया जाते हैं या निसाब साजी की जाती है उन में उमूदी और उफकी दोनों तरह के तालुकात या यूं कहिए कि दूसरे अलफाद में कि उन में दोनों तरह के रप्त होने चाहिए बिल्कुल सही फर्माया आपने कि वर्टिकल और होरिज होता है हमें रखना चाहिए कि हर डिसिप्लेंग कोई भी डिसिप्लेंग जो है उसका अपना स्टॉक्चर साख्त भी होती है उसकी और उसका अपना एक नेचर भी होता है तो स्टॉक्चर और नेचर दोनों होता है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो प्रामरी कॉंसेप्स ह होती हैं उसकी कुछ चीजें सेकंडरी कॉंसिप थी कुछ चीजें टैषियरी कानसिफ होती है अगर उनके बीच भी आपने वही रिलेशन उन रहे अपने वह रिलेशनन भे नहीं रहा पहले आपने लगा स्पश्चनारी दे दीया और स्ध्राइमर्री साधी की तो तालीम तो बजाते हैं खुद एक इंटर डिसिप्लिनरी नेचर है इसलिए यहां तो और भी जादा हमें हसास होना चाहिए कि उस बच्चा उस समाज उस पेशा जिसके लिए हम वो करिकुलम डिजाइन कर रहे हैं उसकी नीड क्या है उसकी जरूरते क्या है और ग इन में दो बातें खासतओं से रखी जाती हैं तालीम और तरभीयत तो आप बहुत सारी बाते आपने तालीम से मुतालिक तो हो गएं हैं तो इनकी इनको भी तो करिकूलम में शामिल किया जाता है तो उनको किस तरह के करिकूलम दिये जाने चाहिए पी एड में भी वो ये तलबा जो हमारे खास मक्सूद है याई डिस्टेंस वाले जो जिनको फेस्ट वेस्ट से तालिम हासिल करना ज्यादा मुश्किल है वो ड बड़ा मसला छेड़ दिया है जिसमें दो तीन चीज़ें हमें कहनी पड़ेगी। सबसे पहली बात तो यह है कि तद्रीस जो है यह आर्ट भी है और साइंस भी है। साइंस से मुराद मेरी यह है कि यहां कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे आप टीचिंग की बात करें जिसमें उन महारतों की शमूलियत हों यह चीज़ें सिखाई जा सकती हैं वो इसकिल डिवलब किया जा सकता है सिस्टेमेटिकली साइंटिफिकली जो हम ट्रेइनिंग का कमपोनिंट कर रहे हैं तो इस किसम की तरबियत उसे दी जा सकती है जो इसकिल्स ताके वो डिवलब कर उसमें वो महारतें आ जाएं जिसे हम अगर सब को एक साथ आप जोड़ लें तो टीचिंग कॉम्पिटेंसी भी आप काताते हैं जिसे टीचिंग कॉम्पिटेंस उसके अंदर डिवलप होगा लेकिन कुछ पहलो वो है जो आर्ट का है यानि वो टीचिंग क्रियेटिव है तो टीचिंग महाद यह नहीं है कि कुछ स्किल्स आपने पुछ बटन की तरह सीख लिया और कर लिया हर नए किलास में एक नया तद्रीज को मौसिर करने के लिए तो मौसिर बनाने के इसका मतलब है कि उसके पास वो क्रियेटिव नौलेज इंपुट भी होना चाहिए त पाके उन तद्रीज स्किल्स जो उसने सीखा है महारतें सीखी हैं उसको अपने इस क्रियेटिव पारड़ाम में डाल के एक मौसिर उस्ताज की हैसियते अपनी चीज को दर्जा में पेश कर सके और जैसा कि आप जानते हैं कि टीचर महद एक इंस्ट्रक्टर नहीं है बलके टीचर तो वो है जो किलास के अंदर और किलास के बाहर एक ऐसा महाल तैयार कर देता है कि तालिब इल्म बेगएर सीखे रहने को तैयार नहीं हो वो जोश वो वलवला वो शौक तालिब इल्म के अंदर पैदा कर देता है तो यह महारतें महारतें नहीं हैं लेकिन महारतें अगर नहीं हो तो मुम्किन नहीं एक अच्छा टीचर बना इसलिए उसमें तर्बियत का पहलू भी शामिल है और वो तालीम का पहलू भी शामिल है जिसमें अखलाक भी है जिसमें वैलूद भी है अकदार भी है किरदार साजी भी है और दूसरों के लिए केरिंग होना जरू तो वो एक बोदा करिकुलम शाय तैयार होगा तो हमाहंगी इन तमाम चीजों में होनी चाहिए एक बैलन्स भी होना चाहिए और आप जैसा के जानते हैं के मुखतलिफ अदवार में टीचर एजूकेशन प्रोग्राम में इस पर मुबाहसा चलता रहता है आज कल भी काफी जो है के वो कौन सा ऐसा टीचर एजूकेशन करिकुलम हो जो सबसे मुथिर हो जो इन तमाम नुकात को सच मुझ में बड़ ही मतवादन अंदाज में चंद लफ़ों में आप से यह जाना चाहूंगा बहुत सारे टीचर ट्रेनिंग कालेजिस में और जो इनको गवरंड करने व लोक से इसका जो है वो दो साल होना चाहिए इसका वकफा कुछ का मानना है कि एक साल में ही खत्मने जा आपका क्या ख्याल है देखे जाती राय अगर मेरी आप लेना चाहती है तो मैं दो साल के फेवर में हूँ लेकिन महद वकफा का बढ़हा देना काफी नहीं है इस पे क कौन सी चीजें हैं जिसकी वज़े से बढ़ाना चाहिए। कौन सी चीजें हैं जिसकी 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 चीजें है झाल झाल